इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाद में इस दिए गए घंटी के आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मिल सके हमारे नए नए वीडियो सबसे पहले। स्तन को शेप में रखने के लिए महिलाएँ ज़रूर अपनाएँ ये तीन घरेलू उपाय। कौन से उपाय, आइए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji में बहुत बहुत स्वागत है। स्तनों का विकास जीवन भर चलता है। शरीर में हार्मोन के बदलाव के कारण टिश्यू फैलने लगते हैं और स्तन एक समय के लिए बड़ा दिखाई देने लगते हैं। स्तन कई कारणों से बढ़ सकते हैं। अगर स्तन बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं या ढीले होने लगते हैं तो यह दिखने में बहुत ही अच्छा नहीं लगते और आपको इससे दैनिक जीवन में भी असुविधा होने लगती है। इसीलिए स्तन का एक सही आकार होना महिला के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आइए अब हम आपको बताते हैं उपायों के बारे में। नंबर एक, नीम और हल्दी। स्तनपान के समय स्तन का आकार सूजन के कारण बढ़ जाता है। हल्दी और नीम का मिश्रण एक आयुर्वेदिक उपाय है जिससे आप स्तन की सूजन को कम कर सकती है और उन्हें सही आकार का बना सकती हैं। इस उपाय के लिए मुट्ठी भर नीम की पत्तियाँ चार कप पानी में गलाएँ। अब इस मिश्रण को छान लें और 10 मिनट तक रखे रहने दें। अब इसमें दो चम्मच हल्दी पाउडर मिलाएँ और थोड़ा सा शहद मिला लें। इस मिश्रण को अच्छे से घोलें और गर्मा गर्म इसे पी जाएँ। ऐसा करने से स्तन साइज को कम करने में बहुत ही फ़ायदा मिलता है। आपको इस उपाय को नियमित रूप से कुछ महीनों तक करना होगा, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। नंबर दो, एग वाइट को स्तन कम करने के लिए सबसे बेस्ट होम रेमेडी माना जाता है। यह आपकी चेस्ट वाले हिस्से को टाइट करता है और ट्रिम करने में मदद करता है, जिससे आपके स्तन कम साइज के दिखाई देते हैं। इसको स्तन पर लगाने के लिए अंडे से एग वाइट को अलग कर लें और इसको एक स्मूथ क्रीम बनाने के लिए इसे फेंटें। अब इस क्रीम को अपने स्तन के निचले हिस्से पर लगा लें। इसे 30 मिनट तक लगा रहने दें। अब एक प्याज का जूस बना लें और उसे एक गिलास पानी में मिलाएँ। अब इस प्याज के जूस से एग वाइट को साफ करें। फिगर कम करने के लिए इसको रोज़ाना दिन में एक बार ज़रूर करें। और नंबर तीन है, तेल की मालिश भी है कारगर। मालिश स्तन कम करने का एक बहुत ही अच्छा और कारगर उपाय है। इस प्रक्रिया के कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। इसे आप आराम से अपने घर में इस्तेमाल कर सकती हैं। मालिश करने के लिए पहले अच्छे से नहा लें और शरीर को सुखा लें। स्तन कम करने के लिए तेल को एक कटोरी में लें, इसे थोड़ा गर्म करें आप तिल का तेल, नारियल का तेल या ऑलिव ऑयल ले सकते हैं। अब गुनगुने तेल को अपने स्तन पर लगाएं और गोल आकार तरीके से इससे मालिश करें। करीब 10 से 15 मिनट तक मालिश करें। 20 मिनट तक तेल को लगा रहने दें और उसके बाद एक टिश्यू पेपर से अतिरिक्त तेल को पोंछ लें। स्तन कम करने के लिए इस प्रक्रिया को दिन में दो बार करें। मालिश करने के तुरंत बाद टाइट बर्रा पहनने से बचें और करीब 30 मिनट तक बर्रा न पहनें। तो ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर आदि पर शेयर करें और हमारे इस यूट्यूब चैनल Bindass Guruji को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का बटन आता है उस पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आपको मिल सके नए नए वीडियो सबसे पहले।